दोस्तों अगर आप इंस्टाग्राम के ट्रेंडिंग सॉन्ग्स पे अगर आप एक प्रोफेशनल रील को क्रिएट करना चाहते को पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं कि किस तरह से आप एक प्रोफेशनल रील क्रिएट कर सकते हैं। कुछ इस तरह के जो भी ट्रेंडिंग सॉन्ग्स आ रहा है इंस्टाग्राम पे, उस पर अगर आप एक प्रोफेशनल रील क्रिएट करना चाहते हैं जिससे आपका जो फॉलोअर्स है वो ज़्यादा इंक्रीज हो पाए इंस्टाग्राम पे, या आपका जो व्यूज है इंस्टाग्राम पे वो ज़्यादा से ज़्यादा मिल पाए, उसके लिए एक प्रोफेशनल वीडियो आपको एडिट करने की जरूरत है। और ये प्रोफेशनल वीडियो कैसे आप एडिट कीजिएगा वो भी अपने मोबाइल पर, वही मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट बताने वाला हूँ। तो आज जो मैं ऐप इस्तेमाल करने वाला हूँ उसका नाम है vn video editor. vn video editor के अंदर आप किस तरह से प्रोफेशनल रील्स को क्रिएट कर पाइएगा, कुछ इस तरह के जो भी ट्रेंडिंग सॉन्ग चल रहा है उस सॉन्ग को हम कहां से डाउनलोड करेंगे, उसका लिरिक्स हम कहां से लाएंगे, उसका फोटोज हम कहां से लाएंगे, और फोटोज अगर हम अपना खुद का डालना चाहते हैं तो उसको हम किस तरह से डाल के बीट पे सेट करके काफी प्रोफेशनल रील को हम किस तरह से क्रिएट करेंगे, इस सारा चीज आपको कंप्लीट इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो का स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोनू कुमार और आप देख रहे हैं Digi Bharat. अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के इंस्टाग्राम से ट्रेंडिंग रील्स के बारे में मैं आपको कंप्लीट वीडियो लेकर आता रहता हूं कि किस तरह से आप एडिट करके एक प्रोफेशनल रील्स क्रिएट कीजिएगा और अपना इंस्टाग्राम को आप ज्यादा से ज्यादा फॉलोअर्स ले आ पाइएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ट्रेंडिंग लिरिक्स वीडियो को एडिट करने के लिए यहाँ पे हम vn video editor को ओपन कर लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे होंगे इसका इंटरफेस आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाता है। अब यहाँ पे प्लस का एक निशान आपको नीचे की तरफ देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो न्यू प्रोजेक्ट आपको यहाँ पे क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे हम न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो भी फोटो या वीडियो को हमें एडिट करना है वो हमें यहाँ पे आ जाएगा, जिसको हमें यहाँ पे चूज करना है। तो देखिए जो बैकग्राउंड इमेज है हमारा वो कुछ इस तरह का है, जैसा कि आप देख रहे होंगे। इसको हमने यहाँ पे चूज कर लिया, इस पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। तो देखिए जो हमने इमेज यहाँ पे चूज किया वो हमारे इस ऐप के इंटरफेस में आ चुका है, यानी कि यहाँ पे आ चुका है टाइमलाइन में, जैसा कि आप देख रहे होंगे। अब यहाँ पे सबसे पहला काम हमें क्या करना है कि इसका जो रेशियो है उसको हमको सेट करना है। तो रेशियो सेट करने के लिए देखिए ऊपर में आपको एक ओरिजिनल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपको सारे रेशियो आ जाएंगे। तो यहाँ पे हमें रील्स क्रिएट करना है, तो यहाँ पे हम रील्स वाला जो रेशियो है उसको हम चूज कर लेते हैं, जो कि नाइन रेशियो सिक्सटीन है, यहाँ पे आ चुका है, जैसा कि आप देख रहे होंगे। अब आप देखेंगे कि जो टाइमलाइन है इसके लास्ट में आपको एक इंट्रो का यहाँ पे वीडियो मिलेगा, इसको सेलेक्ट करके आपको इसको डिलीट कर देना है। सिंपली देखिए डिलीट हो चुका है। अब चलिए हम अपना एडिटिंग करके आपको दिखाते हैं। इसका जो टाइमलाइन है इसको हम थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं। अब चलिए अब यहाँ पे हम एडिटिंग करते हैं। तो एडिटिंग करने के लिए सबसे पहले हम एक फोटो को यहाँ पे इंपोर्ट कराना चाहेंगे। तो यहाँ पे हम पीप वाले जो लेयर है उस पर जो फोटो का आप सिंबल देख रहे होंगे इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारे सामने दो ऑप्शन आता है, फोटो वीडियो का और स्टिकर्स का। तो यहाँ पे फोटो वीडियो पे हम क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम एक फोटो को चूज कर लेते हैं। तो इस फुटेज को हम यहाँ पे चूज कर लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे होंगे फुटेज यहाँ पे आ चुका है। अब थोड़ा सा हम इसको बड़ा कर देते हैं कुछ इस तरह से, जैसा कि आप देख रहे होंगे। इसका साइज थोड़ा सा हम इंक्रीज कर देते हैं और इसको ऊपर की तरफ कर देते हैं, जैसा कि आप देख रहे होंगे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा, ऊपर की तरफ रहेगा। तो यहाँ पे मान लीजिए कि हम इसको रख देते हैं। अब हमें क्या करना है कि सिंपली इसका जो बैकग्राउंड है उसको रिमूव करना है। तो बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हमें एक टूल्स देखने को मिल जाएगा कटआउट का, इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए इसका जो बैकग्राउंड है वो यहाँ पे पूरी तरह से रिमूव हो जाता है। देखिए यहाँ पे रिमूविंग हो रहा है जैसा कि लिखा हुआ आ रहा है। जैसे ही हंड्रेड परसेंट हो जाएगा उसके बाद आपका जो बैकग्राउंड है वहाँ पे इजिली रिमूव हो जाएगा। तो देखिए हंड्रेड परसेंट होने के बाद कुछ इस तरह के जो इसका जो बैकग्राउंड है उसको पूरी तरह से इसने रिमूव कर दिया है। रिमूव करने के बाद यहाँ पे हम डन पे क्लिक करते हैं। डन पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो देखिए वो यहाँ पे फुटेज आ जाएगा जैसा कि आप देख रहे होंगे। तो ये फोटो कुछ इस तरह से सेट हो गया जैसा कि आप देख रहे होंगे। अब चलिए यहाँ पे हम मास्किंग लगा देते हैं। तो यहाँ पे मास्किंग पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो पहला ऑप्शन है उस पर हम क्लिक करेंगे। पहला ऑप्शन पे क्लिक करके इसको हम हल्का सा रोटेट करा लेंगे कुछ इस तरह से, क्योंकि ऊपर वाला पार्ट हमें रखना है, नीचे वाले पार्ट को हमको कुछ इस तरह से यहाँ पे फेड करना है। तो फेड करने के लिए हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे आने के बाद इसको हम यहाँ पे फैड पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से फैड हो जाएगा फोटो, जैसा कि आप देख रहे होंगे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है। तो यहाँ पे हम फिल्टर पे जाएंगे। फिल्टर पे जाने के बाद एडजस्टमेंट पे जाएंगे। एडजस्टमेंट पे जाने के बाद यहाँ पे हमें सेचुरेशन पे जाना है। सेचुरेशन पे जाने के बाद इसका जो सेचुरेशन है उसको हम पूरी तरह से कम कर देंगे हंड्रेड परसेंट। कम करने के बाद आप देख रहे होंगे ब्लैक एंड व्हाइट में इमेज हमारा बनके तैयार हो चुका है। अब हमें सिंपली क्या करना है, इस पे ओके पे क्लिक कर देना है। तो कुछ इस तरह का ये बनके तैयार हो गया है। अब ये जो फोटो है इसका जो लेंथ है उसको फुल वीडियो तक हम कर देते हैं, जहाँ तक ये वीडियो है वहाँ तक इसका लेंथ हो जाएगा, जैसा कि आप देख रहे होंगे उसके लास्ट तक ये लेंथ हो चुका है। अब इसमें एक और फुटेज को हम यहाँ पे इंपोर्ट कराएंगे। तो फिर से हम यहाँ पे पिप पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम फिर से पिप पे क्लिक करेंगे और पिप पे क्लिक करने के बाद फिर से हम एक फोटो को यहाँ पे इंपोर्ट कराएंगे। इस फोटो को हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद देखिए वो फोटो का लेयर यहाँ पे आ चुका है। अब चलिए हम इसको यहाँ पे एडजस्ट कर देते हैं। तो इसको एडजस्ट करने के लिए इसको हम थोड़ा सा बड़ा करेंगे, जैसा कि आप देख रहे होंगे कुछ इस तरह से बड़ा हो चुका है। बड़ा होने के बाद इसका जो ऊपर वाला आप देख रहे होंगे यहाँ पे, वहाँ पे हम मास्किंग लगाएंगे। यहाँ पे हम मास्किंग टूल्स पे चले जाते हैं। मास्किंग टूल्स पे जाने के बाद हम मास्किंग टूल्स को यहाँ पे एक्टिवेट कर देते हैं। यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद पहला वाला ही ऑप्शन हम यहाँ पे रहने देते हैं और इसको थोड़ा सा और ऊपर ले जाते हैं यहाँ पे इनके हेयर के पास, और यहाँ पे हम फिर से इस फोटो में भी फेड कर देते हैं, जो कि आप देख रहे होंगे कुछ इस तरह का आपको देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा। ओके कर दिया। उसके बाद ये जो लेयर है इसको हम फुल वीडियो में लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको लास्ट वाला एरो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एंड वीडियो तक आपको क्लिक कर देना है, तो पूरे वीडियो तक ये लग जाएगा। तो इस तरह से आप देख रहे होंगे ऊपर में ब्लैक एंड व्हाइट है और नीचे में कलर है, जो कि आपको कुछ इस तरह का इफेक्ट देखने को मिलेगा। इसको और ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए यहाँ पे हम कुछ ओवरले का इस्तेमाल करेंगे, वो चलिए हम यहाँ पे आपको करके दिखाते हैं। फिलहाल के लिए इसको हम हटा देते हैं जो ऊपर में टूल्स आ रहा है, और यहाँ पे हम फिर से पिप पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम फिर से वीडियो और फुटेज में जाएंगे। और यहाँ पे जाने के बाद हम यहाँ पे एक फुटेज को डाउनलोड करके रखे हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा, उसको हम यहाँ पे इस्तेमाल कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने इस ओवरले को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद आप देख रहे होंगे कुछ इस तरह के ओवरले आ जाता है जो कि इंस्टाग्राम टाइप का है। इसको हम फुल स्क्रीन में कुछ इस तरह से फिट कर देते हैं।
तो देखिए पूरी तरह से फिट हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा जो हमारा इमेज था यहाँ पे वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो चुका है। अब यहाँ पे हम एक और यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे पिप का। तो इसका जो लेयर है इस पर सेलेक्ट करके इसको अभी भी हम फुल वीडियो तक कर देते हैं, जो कि लास्ट तक चला गया है, जैसा कि आप देख रहे होंगे। तो कुछ इस तरह के इंटरफेस आ रहा है जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। अब इसमें हम एक और ओवरले का इस्तेमाल करेंगे, तो उसके लिए फिर से हम यहाँ पे पिप पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे पिप पे क्लिक करने के बाद वीडियो पे जाएंगे। वीडियो पे जाने के बाद यहाँ पे हम एक वीडियो ओवरले का इस्तेमाल करेंगे जो कि कुछ इस तरह का होने वाला है। इसको हम सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद इसको हम फुल स्क्रीन में यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। इसको फुल स्क्रीन में हम कर देते हैं, कुछ इस तरह से फुल स्क्रीन में आ चुका है, जैसा कि आप देख रहे होंगे। अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि आप देख रहे होंगे ब्लैक कलर का है, तो इसको हमको ब्लेंडिंग करना होगा। तो यहाँ पे हम ब्लेंड पे जाएंगे। ब्लेंड पे जाने के बाद यहाँ पे हम मल्टी कलर अगर करते हैं तो देखते हैं कि क्या ये हो पाता है या नहीं। तो मल्टी कलर में नहीं होगा तो फिर यहाँ पे स्क्रीन में होगा। तो स्क्रीन पे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो देखिए जो ब्लैक था वो यहाँ पे रिमूव हो चुका है और जो हमारा फुटेज है वो कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल रहा हो, जो कि जो कि काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा होगा, कुछ इस तरह से आप देख रहे होंगे। अब इसको हम फिलहाल के लिए ओके पे क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पे जो हम लेयर आप देख रहे होंगे, यहाँ पे हमने पिप में करीब करीब यहाँ मैंने चार लेयर लगा दिए हैं। अगर हम फिर से यहाँ पे लेयर लगाने की कोशिश करेंगे तो फिर से यहाँ पे एक और लेयर हम लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हम फुटेज पे जाएंगे। फुटेज पे जाने के बाद हम मान लीजिए कि इस ये जो पीला वाला जो यहाँ पे कलर इफेक्ट है इसको हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया और इसको भी हम फुल स्क्रीन में कर देते हैं कुछ इस तरह से, और इसको हल्का सा जूम कर देते हैं तो ये और ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाएगा, जैसा कि आप देख रहे होंगे। और इसको हम नीचे की तरफ लेके चले जाते हैं, जिससे कि क्या होगा कि नीचे की तरफ रहेगा तो अच्छा इफेक्ट यहाँ पे प्रोवाइड करा देगा। तो देखिए कुछ इस तरह से लग चुका है। इसको भी हम फुल स्क्रीन में जहाँ तक हमारा वीडियो का लेंथ है वहाँ तक हम इसको बढ़ा देते हैं, इंक्रीज कर देते हैं। तो देखिए कुछ इस तरह का हो गया। अगर मैं इसको प्ले करके दिखाऊँ तो आपको कुछ इस तरह से चलता हुआ दिखेगा। यहाँ तक हम इसको एक्सपोर्ट कर लेते हैं और एक्सपोर्ट करने के बाद फिर से हम इसको इस ऐप में डालेंगे और यहाँ पे हम अपना जो लिरिक्स है उसको ऐड करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे एक्सपोर्ट करने के लिए एक्सपोर्ट पे क्लिक करते हैं। जैसे हम यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो इसका जो रेजुलेशन वगैरह वो सेट करने का ऑप्शन आ जाता है, जैसा कि आप देख रहे होंगे। फ्रेम रेट वगैरह आप सारा चीज़ सेट कर सकते हैं। और सेट करने के बाद यहाँ पे आप एक्सपोर्ट पे क्लिक कीजिएगा तो जो आप हमारा वीडियो है वो यहाँ पे एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो चुका है, जैसा कि आप देख रहे होंगे। तो यहाँ पे हम फिर से प्लस पे क्लिक करेंगे और न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे और जो वीडियो अभी हमने एक्सपोर्ट किया उसको हम यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम चले जाएंगे उस वीडियो पे जिसको अभी हमने एक्सपोर्ट किया, तो सबसे ऊपर होगा वो वीडियो। तो यहाँ पे है वो वीडियो, जैसा कि आप देख रहे होंगे। इसको हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देते हैं। सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो जो वीडियो है वो हमारे ऐप के टाइमलाइन में आ जाएगा, जैसा कि आप देख रहे होंगे। अब यहाँ पे तो पहले से ही सारा चीज़ मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ऐड कर दिया है। अब बस हमें यहाँ पे लिरिक्स को ऐड करना है, तो उसके लिए हम यहाँ पे पिप पे जाएंगे। पिप पे जाने के बाद वीडियो पे जाएंगे। वीडियो पे जाने के बाद यहाँ पे वो लिरिक्स वीडियो है उसको हम चूज कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो हमने लिरिक्स वीडियो को इंपोर्ट कराया है वो यहाँ पे आ चुका है। इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं और बड़ा करने के बाद हम देख लेते हैं कि जो लिरिक्स है वो कहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, यानी कि वीडियो के किस पार्ट में, और यानी कि बिल्कुल सेंटर में आप देख रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है। और इस लिरिक्स को हम यहाँ पे लगाना चाहते हैं दोनों फोटो के बिल्कुल सेंटर में, तो यहाँ पे हम इसको लेकर आ गए हैं।
आने के बाद आप देख रहे होंगे ब्लैक स्क्रीन है, तो ब्लैक स्क्रीन रिमूव करने के लिए जैसा कि मैंने आपको बताया था कि लेयर को आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको एक ब्लेंड का ऑप्शन देखने को मिलता है, तो आपको सिंपली ब्लेंड पे जाके और यहाँ पे अगर ब्लैक स्क्रीन है तो यहाँ पे आपको स्क्रीन वाला जो ब्लेंड है उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे स्क्रीन वाला पे क्लिक कर दिए। जैसे मैं यहाँ पे स्क्रीन वाला पे क्लिक कीजिए तो देखिए जो ब्लैक स्क्रीन आ रहा था वो यहाँ पे रिमूव हो चुका है। अब हम इसको ओके कर देते हैं। ओके करने के बाद इसको हम प्ले करके देखते हैं तो देखिए यहाँ पे लगा हुआ आ रहा है। इसको हम थोड़ा सा बड़ा करना चाहते हैं तो उसके लिए हम थोड़ा सा इसका जो लेयर है इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करके इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर देंगे कि जो हमारा टेस्ट है वो बड़ा बड़ा लिखा हुआ आए। तो कुछ इस तरह से आप देख रहे होंगे बड़ा बड़ा लिखा हुआ टेस्ट हमारा आ रहा है। तो देखिए इस तरह के जो हमारा लिरिक्स है वो यहाँ पे लग चुका है। तो लिरिक्स भी हमारा लग चुका है और सारा एनिमेशन तो ऑलरेडी हम कर ही चुके थे। अब हमारा जो वीडियो है यहाँ पे फाइनली बन के तैयार हो चुका है। अब चलिए हम इसको एक्सपोर्ट कर लेते हैं। तो इसको हम सबसे पहले छोटा कर देते हैं, उसके बाद एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे हम यहाँ पे एक्सपोर्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रेजुलेशन वगैरह सेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे आप इसको रेजुलेशन को बढ़ा घट घटा सकते हैं। यहाँ पे बढ़ाइएगा तो आपका क्वालिटी है और ज़्यादा अच्छा आएगा। यहाँ पे फ्रेम रेट को भी आप बढ़ा सकते हैं, सिक्सटी फ्रेम पर सेकंड पे कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको बिट रेट को भी कम या ज़्यादा करने का ऑप्शन मिलता है, तो उसके हिसाब से जो आप देख रहे होंगे यहाँ पे एस्टिमेट साइज है आपका फाइल का, वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। सारा चीज़ करने के बाद एक्सपोर्ट पर आप क्लिक कीजिएगा तो आपने जो भी वीडियो यहाँ पे क्रिएट किया हो वो एक्सपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। एक्सपोर्ट होने के बाद उसको आप जहाँ चाहें वहाँ आप इजीली अपलोड कर सकते हैं। करोगे रेंडर भी हो चुका है। आप अगर इसको प्ले करें तो अगर आप प्ले करना चाहें तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दी कि अगर आप एक ट्रेंडिंग सॉन्ग्स पे अपना रील को क्रिएट करना चाहते हैं तो आप कैसे कीजिएगा, कैसे वीडियो को इंपोर्ट कराइएगा, लिरिक्स को कैसे इंपोर्ट कराइएगा, फोटो को आप किस तरह से आप टाइम सेट कीजिएगा कि वो बीट के हिसाब से मूव करे, उसके बाद किस तरह के इफेक्ट, सारा चीज़ मैं आपको कंप्लीट इस वीडियो में बता दिया। और भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग वीडियो मैं अपलोड करने वाला हूँ, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि अगर आप बेल आइकन दबा रखेंगे तो हमारा वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास सबसे पहले पहुँच पाएगा और आप वीडियो को देख पाइएगा। तो अगर आप इंस्टाग्राम पे ग्रो करना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा फॉलोअर्स लेना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस पे मैं ट्रेंडिंग रील्स से रिलेटेड हमेशा वीडियो लेकर आते रहता हूं। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।